नमस्कार दोस्तों, आज हमारा ईवीएस का नौवां क्लास है। आज के इस वीडियो में हम लोग Al-Biruni के बारे में चर्चा करेंगे। सबसे पहले इनसे रिलेटेड जितने भी डिटेल हैं उसे देखेंगे, उसके बाद इनसे रिलेटेड जो प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन पूछे गए हैं उसे देखेंगे, इसलिए वीडियो को पूरा देखिएगा। तो चलिए देख लेते हैं कि Al-Biruni के बारे में NCERT बुक में आखिर क्या-क्या डिटेल दिया हुआ है, क्योंकि डायरेक्टली यहीं से क्वेश्चन बनते हैं। तो हजार से भी ज्यादा साल पहले एक यात्री भारत आए, इनका नाम था Al-Biruni. Al-Biruni जिस देश से आए थे उसे आजकल उज्बेकिस्तान कहते हैं। तो यहाँ से देखिए दो पॉइंट बन रहा है, पहला कि ये कहाँ से आए थे, तो उज्बेकिस्तान के रहने वाले थे, और दूसरा पॉइंट कि लगभग एक हजार साल से भी ज्यादा समय पहले ये भारत में यात्रा करके आए थे। तो चलिए देख लेते हैं कि उज्बेकिस्तान है कहाँ पर है। तो ये यहाँ पर हमारा देख रहे हैं ये प्यारा भारतवर्ष है। तो यहाँ से आप जब नॉर्थ में जाएंगे तो आपको तजिकिस्तान मिलेगा और इससे थोड़ा सा ऊपर जाएंगे तो आपको उज्बेकिस्तान मिल जाएगा। तो यहाँ से यात्रा करते हुए Al-Biruni भारत आए हुए थे। तो चलिए अब आगे देखते हैं कि Al-Biruni ने बहुत ही बारीकी से चीजों और जगहों को देखा और उनके बारे में लिखा। यहाँ से नेक्स्ट पॉइंट क्या बन रहा है कि एक लेखक भी थे, भारत में आए और यहाँ पर जिन चीजों को देखा, ऑब्जर्व किया, उनके बारे में लिखा। और वे ऐसी चीजों को लिखे थे जो उनके देश में नहीं थी। जैसे इन्होंने तालाबों के बारे में लिखा है। जैसे इंडिया में देखते हैं बहुत ही खूबसूरती से तालाब बनाए जाते हैं, चारों तरफ पत्थर लगाए जाते हैं। तो इन्हीं के बारे में देखिए कि अब Al-Biruni ने अपनी किताब में क्या लिखा था। तो यहाँ के लोग तालाब बनाने में तो माहिर हैं, अगर हमारे देश के लोग इन्हें देखेंगे तो हैरान रह जाएंगे। तो देखिए यहाँ Al-Biruni कह रहे हैं भारत के बारे में कि भारत के लोग तालाब बनाने में बहुत ही ज्यादा माहिर होते हैं। अगर हमारे देश, ये हमारे देश से यहाँ क्या मतलब है कि उज्बेकिस्तान वालों को कह रहे हैं कि अगर उज्बेकिस्तान के लोग देखेंगे तो हैरान रह जाएंगे। बहुत बड़े बड़े भारी पत्थरों को लोहे के कुंडों और सरियों से जोड़कर तालाब के चारों तरफ मजबूत चबूतरे बनाए जाते हैं। इन चबूतरों के बीच में ऊपर से नीचे जाती हुई सीढ़ियों की लंबी कतारें होती हैं। लोगों के चढ़ने और उतरने के रास्ते अलग-अलग होते हैं। यहाँ कभी भीड़ लगने से परेशानी नहीं होती है। तो देखिए तालाबों के बारे में इन्होंने बताया है कि जैसे हम लोग देखते ही हैं कि एक साइड से हम लोग जैसे अगर आते हैं नीचे तो दूसरी साइड से हम लोग ऊपर चले जाते हैं। और आपने देखा ही होगा कि बहुत से जगह पर तालाब जब बनता है उसमें रेलिंग लगा दिया जाता है, जिससे कि सुविधा होता है लोगों को आने जाने में। तो इन्हीं सब बातों के बारे में Al-Biruni ने अपनी किताब में लिखा था, क्योंकि जैसा अपने यहाँ तालाब बनता है वैसा उज्बेकिस्तान में नहीं है। अब चलिए क्वेश्चन देख लेते हैं। तो देखिए यह नवंबर 2012 में डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ लिया था कि Al-Biruni जिस देश से आया था उसका क्या नाम है। तो अभी हमने देखा ही था कि उज्बेकिस्तान से आया था। नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं कि यह जुलाई 2013 में क्वेश्चन पूछा हुआ है कि Al-Biruni कौन था। ए, वह एक कुतुबशाही सुल्तान था जिसने हमारे देश में लगभग 40 वर्ष शासन किया। दूसरा ऑप्शन है वह अफगानिस्तान का एक व्यापारी था जो हमारे देश में मेवों के बाजारों का अध्ययन करने आया था। तीसरा ऑप्शन है वह उज्बेकिस्तान का यात्री था जिसने एक किताब लिखी जो हमारे देश के इतिहास के बारे में जानने में सहायता प्रदान करती है। चौथा ऑप्शन है वह एक यात्री था जिसने भारत के लोगों की संस्कृति का अध्ययन करने के लिए कश्मीर से कन्याकुमारी तक की यात्रा की।
तो यहाँ पर हमने देखा ही था कि यह उज्बेकिस्तान का यात्री था और उसने किताब लिखी थी, और उस किताब से क्या हमें फायदा मिलता है कि जो हमारा इतिहास है, भारत का जो इतिहास है, उसे पढ़ करके हमें जानने को मिल जाता है। अब चलिए जो अभी सबसे लेटेस्ट एग्जाम हुआ था दिसंबर 2021 में, उसमें भी देखिए Al-Biruni से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ लिया था कि Al-Biruni एक यात्री जिसने हमारे देश का भ्रमण किया था के बारे में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। ए, Al-Biruni ने भारत का भ्रमण हजार वर्ष से भी पहले किया था। बी, उसने उन चीजों के बारे में लिखा जो उसके अपने देश से बहुत भिन्न थी, विशेष रूप से पानी को एकत्र करने के लिए बनाए गए तालाब। सी ऑप्शन है, हम उनके लेखों से अपने इतिहास के बारे में बहुत कुछ सीख सकते हैं। तो यहाँ पर देख रहे हैं सभी ऑप्शन सही है कि लगभग हजार साल से पहले भारत आए थे और उन्होंने उन चीज़ों के बारे में लिखा जो उनके देश में नहीं थे लेकिन भारत में थे, जैसे तालाब। और सी ऑप्शन उनके द्वारा लिखे गए किताबों को पढ़ करके जो हमारा इतिहास था उसे समझने में सहायता मिलती है। तो यहाँ से आप देख रहे हैं ए बी सी तीनों सही है, यानी ऑप्शन नंबर चार सही हो गया। तो चलिए अब हम अपने नेक्स्ट सेगमेंट पे आ गए हैं। ये क्वेश्चन जनवरी 2022 में पूछा था कि हमारे देश में कितने राज्य हैं। तो आप नीचे कमेंट करके बताइएगा कि हमारे देश में कितने राज्य हैं। आप चाहे तो केंद्र शासित प्रदेश भी कितने हैं उसे भी बता सकते हैं।
अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और उन्हें बताइए कि study with team Banaras channel पर बहुत ही क्वालिटी कंटेंट दिया जा रहा है, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। धन्यवाद।